सभी को नमस्कार, स्वागत है आपका मेरा YouTube channel comewithnature में। आज का जो टॉपिक है ना वो स्पेशल उन ले उन लोगों के लिए है जो प्लांट लगाने का शौक़ तो रखते हैं, लेकिन बहुत बार ये होता है कि बजट नहीं रह पाता कुछ लोगों का, तो उनके लिए है। और जो मैं आज आपको बताऊंगी कि इस तरह के जो ये प्लास्टिक की बैग आते हैं ना हमारे घरों में, इनमें कोई भी चीज़ आती है, ये काफ़ी अच्छे होते हैं, तो इनमें हम प्लांट कैसे लगाएं उसी बारे में आज डिस्कस करेंगे। और कौन सा प्लांट ज़्यादा बेटर रहेगा लगाना, इनमें किस तरह का सॉइल मीडिया ले, कैसे इसे भरना है, तो उसी इसी टॉपिक के ऊपर आज की हमारी वीडियो रहेगी। साथ में अगर कोई बिगनर्स हैं तो उनके लिए भी ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि कई बार मोस्टली घरों में होता है कि फाइव के जी के जो ये इस तरह के बोरी वगैरह होते हैं वो आते हैं ना, वो वेस्ट ही होते हैं, तो उनको हम यूज़ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो ये जो इस तरह के बैग होते हैं ना, जो थैली होती है थोड़ी सी, मतलब इनका स्ट्रक्चर जो होता है थोड़ा मजबूत होता है, तो इनको हम as a grow bag use कर सकते हैं। और कैसे यूज़ करना है, जैसे ये इसमें चावल आए थे फाइव के जी का जो चावल की जो ये इस तरह की आता है ना, उसमें सबसे ये हो चाहे कोई और भी हो, जैसे मैं दूसरा जो ले रही हूँ ना वो उसमें वॉशिंग पाउडर आया था, तो इनमें इस तरह के होल होने ज़रूरी है। आप चाहे तो नीचे भी कर सकते हो, साइडों में कर दो। देखो प्लास्टिक के जो भी ग्रो बैग होते हैं या हम ये जो वेस्ट यूज़ कर रहे हैं, इनको जब हम यूज़ करते हैं ना तो सबसे बड़ी चीज़ यही देखनी है हमें कि प्लास्टिक की चीज़ है, इसमें एरेशन तो नहीं होगा, और प्लांट की रूट्स को बढ़ने के लिए क्या एरेशन की बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो इस तरह के जब भी बैग यूज़ करो तो उसमें आप नीचे होल ज़रूर करें, इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखना है। चलो ये तो हो गया होल के बारे में। अब बात आती है कि हम इस ग्रो बैग में क्या सीधी मिट्टी भरें या फिर क्या डालें इसमें। तो देखो आप इसमें क्या डाल सकते हो, आपके गार्डन के जितने भी सूखे पत्ते होते हैं ना, आप उनको स्टोर कर लिया करो। डेली जो भी सूखे पत्ते हैं उन्हें एक पॉलीथीन में स्टोर कर लो, या फिर अगर आप उनकी खाद बना रहे हो तो वो और भी अच्छी है। तो मैं जो भी थोड़ा बहुत भी जैसे पत्ते सूखते हैं, अभी मौसम भी ऐसा हो रहा है, क्लाइमेट चेंज होता है ना, तब भी पत्ते झड़ते हैं, तो हमें उन्हें कभी भी कूड़ा समझ के फेंकना नहीं चाहिए, उनको स्टोर कर लेना चाहिए। और इस तरह से जो स्टोर किए हुए पत्ते हैं, टहनियाँ हैं सूखे हुए या फिर गीले भी हों, उनको हमें इन ग्रो बैग में हमें इस तरह से आधे से ज़्यादा भर लेना है। ये हमारे प्लांट के लिए बहुत ही अच्छी खाद बनेगी। आगे जब प्लांट की जड़ें यहाँ तक पहुँचेगी ना, तब तक ये खाद बन चुकी होगी और ये सबसे अच्छी खाद होती है। आप चाहो तो ना इसमें जो कार्टून बॉक्स आते हैं ना, उनके छोटे-छोटे टुकड़े करके और वो भी डाल सकते हो।
इसके अलावा आप जैसे कोई कागज़ होता है वो उसके टुकड़े करके डाल दो या फिर न्यूज़पेपर के टुकड़े करके डाल दो तो वो भी डिकम्पोज हो जाएगा धीरे धीरे। तो प्लास्टिक का कोई मटेरियल यूज़ नहीं करना। अब आधे से ज़्यादा हम जब इसको भर लेंगे ना तब बात हमें इसमें डालनी है मिट्टी। अब मिट्टी कैसे डालनी है ये भी चीज़ ध्यान देने की है। देखो वैसे मैं हमेशा बताती हूँ कि कोई भी प्लांट आप किसी भी Pot में लगाओ तो वेल ड्रेन सॉइल लो, और यहाँ पे तो हम प्लास्टिक के ग्रो बैग में लगा रहे हैं, यानी इसमें एरेशन की दिक्कत होएगी। तो इसमें जब भी आप प्लांट लगाओ तो इस तरह से आप नीचे सूखे पत्ते भर लो, और अगर सूखे पत्ते नहीं है ना तो आप कोई भी हस्क यूज कर सकते हो, जैसे बाजरे की हो गई, ये सरसों की हो गई या फिर गेहूं के हो गए, वो जो हस्क होती है जिसको तूड़ी बोलते हैं वो भी नीचे यूज़ कर सकते हो। और सोयल मीडिया कैसा लेना है? सोयल मीडिया ऐसा लेना है जो वेल ड्रेन हो। मैंने लिया है एक हिस्सा खाद, एक हिस्सा मिट्टी और एक हिस्सा गार्डन सोयल, और उसको और ज़्यादा वेल ड्रेन बनाना है तो मैंने ले लिए उसके लिए राइस हस्क। तो अब मैं इसमें एक प्लांट लगाने जा रही हूँ और इस प्लांट को लाए हुए कई दिन हो गए, तो इसकी जो प्लास्टिक की थैली है ना उसको हम निकाल लेंगे। और यहाँ पे हमें एक चीज़ और ध्यान देनी है कि जिस मिट्टी में आप जहाँ से भी प्लांट लेके आए हो, नर्सरी से ही लेके आते हैं मोस्टली, लेकिन कहाँ जहीं जहाँ से भी आप प्लांट लेके आओ तो उसकी जो सोयल है वो ज़रूर चेक कर लो। अभी मैं इसी इसी सोयल को बताऊंगी। देखो मैंने इसमें ना पानी नहीं दिया है, सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए, क्योंकि कई बार पानी देने से मिट्टी सॉफ्ट हो जाती है। तो ये देखो इसकी रूट्स देखो कितनी वाइट वाइट कलर की जो दिख रही है ना, इसकी ये इसकी फीड वाली जो रूट्स होती है, और ऊपर से जो मिट्टी है वो बिल्कुल सख्त है। तो इसका मतलब ये है हमें इस मिट्टी को थोड़ा सा तो हटाना पड़ेगा। जो सख्त मिट्टी होती है ना, यानी हार्ड मिट्टी मिट्टी जो होती है वो क्या होता है कि प्लांट की ग्रोथ को ना रोक देती है। देखो जो रूट्स होती है ना वो बहुत ही मतलब जितनी उनको अच्छी सोइल मिलेगी, अच्छी सोइल का मतलब है जिनको उनको प्लांट की जो रूट्स है ना उनको ऐसी सोइल मिलेगी ना जहाँ पे उसकी रूट्स आसानी से पहुंच जाए, तो प्लांट अच्छा चलता है, फिर चाहे कोई भी प्लांट हो। और, और ऐसी सोयल तभी होएगी जब वेल ड्रेन सोयल जो बताते हैं ना, हर कोई आपको ये बताएगा कि वेल ड्रेन सोयल यूज़ करो, तो वो इसीलिए बताते हैं कि रूट्स आसानी से फैल सके। अगर आपने हार्ड मिट्टी ले ली तो रूट्स नहीं फैलेंगी, और रूट्स नहीं फैलेंगी तो प्लांट की ग्रोथ नहीं होएगी, तो प्लांट मर भी सकता है। इसलिए जो काली मिट्टी होती है या फिर हार्ड मिट्टी होती है ना, उसमें प्लांट कम चलते हैं, कुछ एक प्लांट ही चलते हैं। बाकी जब भी आ, मिट्टी तैयार करें ना तो सॉफ्ट मिट्टी तैयार करें, यानी हल हल्की नहीं, सॉरी, वेल ड्रेन मिट्टी। और जब भी कोई प्लांट लगाते हैं तो उसको बीच में लगा के और अच्छे से पानी दे दो, ताकि हमारे जो हमने ड्रेनेज होल जो बनाया है ना उससे जो पानी है बाहर आ जाए। अब वो बाहर आने का मतलब यही है सिर्फ कि हमारा जो Pot में जो भी या फिर हमारे ग्रो बैग में जहाँ जहाँ पे मिट्टी थी या जो भी हमने डाला है वहाँ तक पानी पहुँच गया है। और यही हमें करना है कि सारी पोट में हमें पानी पहुँचाना है, इसलिए बोलते हैं कि पोट में जो भी पानी डाले तो ड्रेनेज होल से बाहर हो जाए, इतना पानी डालना है। और इसके बाद आप इस प्लांट को दो से चार दिन तक तो आप शेड में रखिए और फिर आप चाहे तो इसे कहीं पे भी, जो भी प्लांट की रिक्वायरमेंट है, यानी धूप का प्लांट है या छाया का प्लांट है। अब देखिए इस तरह के जो ग्रो बैग होते हैं ना, उनमें कौन से प्लांट लगाना बेटर रहता है। जो बिगनर्स हैं उनके लिए ख़ास तौर पे बता रही हूँ मैं। ऐसे प्लांट लगाइए जो हार्डी पौधे हैं। आप हार्डी पौधों की लिस्ट देख लिए, बहुत मिल जाएंगी आपको। मेरे, मैं चैनल पे भी है, वहाँ पे देख लीजिए हार्डी पौधे कौन-कौन से होते हैं। तो जो बिगनर्स हैं उनके लिए स्पेशल है कि वो ऐसे प्लांट लगाए इस तरह के ग्रो बैग में जो हार्डी पौधे यानी आसानी से लगने वाले हैं। उसका हमें एक फ़ायदा हो जाएगा कि हार्डी पौधे ना मतलब मरेंगे नहीं और आपका प्लांट जब अच्छा सा चल जाएगा ना तो फिर आपको धीरे धीरे खुद भी एक्सपीरियंस हो जाएगा कि किस तरह के प्लांट को कहाँ लगाना है, कहाँ रखना है। जो भी प्लांट है जहाँ, अब जैसे ये धूप के प्लांट हैं तो इन्हें हम धूप में रख सकते हैं, दो से तीन दिन बाद इसे धूप में रख देंगे। और ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। Thank you.